How are you? Miss Rooma Qadeer is here. अच्छा जी, आप तो लोग देख रहे होंगे एनपीडी लिखा हुआ है, इसका मतलब है New product development process, ठीक है। अच्छा, New product development process, ये आपको जो एट स्टेप इधर दिख रहे हैं ना, ये आप लोगों ने ऊपर नीचे नहीं करने, because this is what showing the sequence, ठीक है। सीक्वेंस किस तरह से कि आइडिया जनरेट होगा तो उसकी स्क्रीनिंग होगी, स्क्रीनिंग होगी तो कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट होगा, और उसके बाद स्ट्रेटजीज और फिर प्रोडक्ट डेवलपमेंट, फिर टेस्ट मार्केटिंग। तो मेक श्योर जब भी एनपीडी का कोई भी question you are going to attempt तो you have to follow the sequence first. और इसके सबसे पहले इंपॉर्टेंट तो ये किसके, you have to memorize eight steps first, okay. अभी किस तरह से, अब देखो कॉमन सेंस है, याद करने का ईजी वे क्या होता है कि जब भी अपनी न्यू प्रोडक्ट डेवलप करनी है ना, तो सबसे पहले माइंड में आइडिया आएगा, उसे कहेंगे आइडिया जनरेशन, ठीक है। आइडिया जनरेशन हमेशा दो तरीकों से होता है, या तो इंटरनल सोर्स से, एक्सटर्नल सोर्स से। I use to discuss so many time in class, या तो आपको खुद पता होता है कि हमें इस चीज़ पे काम करना चाहिए, या मार्केट let you know कि आपको इस पे काम करना चाहिए। Internal source plus external source, ठीक है। इंटरनल को कहते हैं माइक्रो और एक्सटर्नल को कहते हैं macro level of analysis. Ultimate आप यहाँ पे हम लोग जो है माइक्रो मैक्रो या इंटरनल एक्सटर्नल दोनों को कंबाइन करके आइडिया जनरेट करते हैं। क्लियर है फर्स्ट। Second idea screening. अब यहाँ पे आपके पास जो दो से तीन आइडियाज है उसको आपने स्क्रीन आउट करना है। किस तरह से, जैसे फॉर एग्जांपल किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ज़्यादा सीवीज़ आ जाती हैं, तो हम क्या करेंगे, जो अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जो बेस्ट सीवीज़ हैं उनको सेपरेट कर लेंगे और जो लीस्ट बेस्ट होंगी उनको साइड पे कर लेंगे, राइट। कि जो टॉप बेस्ट हैं उनको आपने प्रायोरिटाइज करना है as compare with rest of the CVs, उसे कहते हैं idea screening. Screen choose best, drop worst. Third one देखो, कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट एंड टेस्टिंग। अब यहाँ पे आप टेक्निकल क्राइटेरिया देखते हो, ठीक है, आप सारी कैलकुलेशन करते हो, कैलकुलेटेड डिसीजन देखते हो कि now the idea is clear, do have a capacity to make the product, do have a sources to make the product, can I afford it, can I make it, इस तरह से, ठीक है। तो आप उसका सारा टेक्निकल जो क्राइटेरिया है वो स्टेप नंबर थर्ड में देख रहे हो, कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट। फोर्थ में आ जाओ, मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या होती है, मैंने आपसे कहा था इसे हम कहते हैं कस्टमर ड्रिवन मार्केटिंग स्ट्रेटेजी भी। यहाँ पे आपका आ जाएगा S T P, segmentation, targeting, positioning. दोबारा से बता दूँ, मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या होती है, सेगमेंटेशन, टारगेटिंग, पोजीशनिंग। ये आप लोगों ने लिखना है आगे। सेगमेंटेशन क्या होती है, divide the market into small group. Targeting क्या होती है, चूज वन सेगमेंट। और आपकी पोजीशनिंग क्या होती है, create image in the mind of customer, ठीक है। तो फिर आपके पास जैसे आपका एस टी पी क्लियर होता है तो आप जंप करते हो स्टेप नंबर फिफ्थ पे, जिसे कहते हैं बिजनेस स्ट्रेटेजी। बिजनेस स्ट्रेटेजी होती है SWOT analysis, strength, weaknesses, opportunities plus threat. This is very common. SWOT analysis आप लोग बहुत दफ़ा बहुत सब्जेक्ट्स में कर चुके हो, तो वही स्वॉट एनालिसिस आपने यहाँ पे डायग्राम की फॉर्म में बनाना है। फिर सिक्स पे आ जाओ product development. After SWOT analysis आप उसको प्रोडक्ट को बना लेते हो as a form of sample. फिर उसको क्या कहते हैं, सैम्पलिंग की क्या होती है, सेवन्थ पे टेस्ट मार्केटिंग।
कोई चीज़ बनी उसको फिर आप फ्री सैम्पलिंग के तौर पे टेस्टिंग करते हो, फीडबैक लेते हो, ऑब्जर्व करते हो कि इधर customer is giving good response, इधर लाइकिंग द टेस्ट और नॉट, और जो भी कमेंट्स है फीडबैक यहाँ पे ले रहे होते हो। If things are perfect done there तो फिर आप उसको कमर्शलाइज कर देते हो, अब प्रोडक्ट लॉन्च करते हो। अब यहाँ पे देखो स्टेप नंबर एट पे क्या लिखना है कमर्शलाइजेशन में, यहाँ पे आपने लिखना था आईएमसी टूल्स, जो आप लोगों ने प्रीवियस वीडियो में किए हैं, पांच आईएमसी टूल्स की, have to mention the name over there. तो सिर्फ इट्स नॉट इम्पोर्टेंट कि आप लोग सिर्फ एन एनपीडी में न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट में सिर्फ एट स्टेप लिख लो, जब भी आपने लिखना है आपने उसको एक्सप्लेन करना है, because this is a full fledge question. Hopefully things are clear now. Thank you so much बच्चों।